अब आप टीचर हैं तो क्लास के साथ अटेंडेंस, टाइम टेबल, टेस्ट वगैरह पे टाइम तो देना ही होगा ना। ज़रूरी नहीं है, क्योंकि teachmint बनाता है आपकी क्लास को असली डिजिटल और ऑटोमेट कर देता है ये सारे काम। इसलिए तो कहते हैं कि teachmint पे टीचिंग आसान है। आज ही डाउनलोड करें teachmint.
तो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. बात करते हैं दोस्तों SSC GD constable का रिजल्ट कब तक आएगा और नॉर्मलाइजेशन में आप लोगों के कितने कितने नंबर बढ़ सकते हैं। दोस्तों SSC GD constable की आंसर की आ चुकी है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपके नेगेटिव मार्किंग काटने के बाद कितने नंबर बन रहे हैं। आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें अवश्य बताएं। बात करते हैं दोस्तों SSC GD constable का रिजल्ट कब तक आएगा। आपको एक और अपडेट देना चाहता हूं कि आपको पता है एसएससी का नया कैलेंडर आ चुका है। उस कैलेंडर में दोस्तों एसएससी की तरफ से जो 2023 की वैकेंसी आने वाली है एसएससी जीडी में, ये 2022 की वैकेंसी होगी लेकिन 2023 में आएगी और ये आने वाली है मार्च के मंथ में। तो यहाँ पे एसएससी जीडी 2021 वाली वैकेंसी फाइनल शायद हो जाए और मुश्किल हो सकता है ना भी हो पाए, लेकिन ये वैकेंसी फाइनल होने से पहले ही 2023 की वैकेंसी आ जाएगी। तो जिन लोगों के एसएससी जीडी 2021 वाली वैकेंसी में कम नंबर आ रहे हैं और वो चाहते हैं कि हमें इंडियन आर्मी में जाना है, तो वो अभी से मेहनत करना स्टार्ट कर दें, क्योंकि एसएससी जीडी में फिर से वैकेंसी आने वाली है और जो कम से कम वैकेंसी होगी वो 25,000 से अधिक वैकेंसी होगी। क्योंकि आपको पता है कि 50,000 से अधिक वैकेंसी आने वाली थी, लेकिन इस बार केवल 25,000 ही वैकेंसी आ पाई है। तो अगली बार भी 25,000 से ज़्यादा वैकेंसी होगी और हो सकता है 40 या 45,000 के आसपास वैकेंसी हो जाए। तो जिन लोगों के कम नंबर हैं तो वो ऐसा ना सोचें कि उन्हें मौका नहीं मिलेगा। जिन लोगों की एज है वो लोग उसमें फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और हो सकता है कि एज लिमिट में उनको छूट भी दी जाए। बात करते हैं दोस्तों SSC GD constable 2021 के रिजल्ट की। तो आप लोगों का रिजल्ट आंसर की आने के एक से दो महीने के अंदर देखने को मिल जाएगा। और एक एक्सपेक्टेड मंथ की बात की जाए तो जनवरी के लास्ट वीक में आपको हो सकता है रिजल्ट देखने को मिल जाए, या आपको फेब के यानी कि फरवरी के सेकंड वीक तक तो 100% रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। कितना भी डिले हो तो इससे ज़्यादा डिले नहीं हो सकता है। बाकी अगर कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक अवश्य कर दें। Thank you.